इसलिए आज मैं इस कहानी के मातन से फिर आपको सचेत करना चाहता हूँ एक गाउ में साधी होकर आई थी बहु की सास बोली के चलबे के तुझे देविक्य दर्सन करेलों मंदर में चलते हैं बहु ने कहा चलो माजी पूजा पाठ के समान हाथ में लिया आगे आगे सास और पीछे पीछे बहु चल दी जब मंदर के हाथे में पहुची तो सामने दो सेर खड़े थे सेरों के दर गई बहु डर गई बहु ने कहा माजी ठेरो देखो सामने सेर खड़े हमें खा जाएंगे घर वापिस चलते हैं सास बोली बहुतो सीधी आ गई मेरे तो घर का नास हो गया उसने कहा बेटा ये तो पत्थर के सेरे ये खा नहीं सकते बहुने कहा माजी नहीं खा सकते तो चलो जब मंदर के द्वार पर पहुंची तो वहाँ पर एक गाय के दूद को उसका बच्ड़ा पी रहा था बहुने कहा माजी ठेरो देखो यहां पर कोई आदमी नहीं है और इस गाय के दूद को इसका बच्ड़ा पी जाता है मैं घर से बाल ती लेकर आती हूँ और इसका दूद निकाल के घर ले चलंगे सास ने मारा सिर में हाथ बोली बहु तो पागला गई मेरे तो घर का सित्यनास हो गया अरी तू अंदी है दिखाई ने देरा ये पत्थर की गाय है पत्थर का बच्ड़ा है न ये दूद दे सकते न दूद पी सकता है बहुने कहा माजी नहीं पी सकता चलो जब मंदिर के अंदर पहुँची तो सास बोली बेटा मांगले देवी जी बैठी है बहुने चारो तर घूमपर के देखा माजी कहां पे अरी ये ना बैठी माजी मुझे तो ऐसे लगता है जैसे ये पत्थर की हो आहां पूरी महिला इसी इक से मांगती है तू भी मांगले बहुने कहा माजी मांगने से पहले मेरी बास सुनो जब पत्थर के से रमेख खा नहीं सकते पत्थर की गायत दूट दे नहीं सकती पत्थर का बचया दूट पी नहीं सकता ते पत्थर की देवी बूल्यों किस देने वाली नहीं है मेरी देवी तक तुम हो साथ साथ जिंदा देवी हो मैं तुमारी सेवा करूंगी तो पदले मुझे प्यार और सम्मान मुलेगा लेकिन आज उल्टा हो रहा है जो घर में असली देवी बेटिये मा बहन बहु बेटी के रूप में उस पे तो हमारा एक तंडा चलता है गाली देते हैं अपमानित करते हैं अत्याचार करते हैं और साथी में तहेज की दिमान करते हैं और अगर ना मिले तो बहु को आग में चला करके मार देते हैं असली जिंदा देवी पे अत्याचार और पथर की नकली देवी बारे हाथ वाली पर लगडू तुम्हारा कभी भला होने वाला नहीं है और एज देवी और में बता रहा हूँ आपको अगर इस देश के इंदर सकती साली कोई देवी है तो पहन कुमारी मायवति जिए जिए आज मोदी कोटर राहूं से नहीं है राहूं कोटर मोदी से नहीं है सोनिय कोटर मोदी से नहीं है मोदी कोटर सोनिया से नहीं है अगर मोदी और राहूं कोटर है तो पहन कुमारी मायवति से जितर है इसलिए आज आप सब लोग यहां से एक बिर्तिक्या करके उठेंगे नौजवान हो चा पुजर्गों चा बहन हो चा भाई हो चा हमारे कोई भी हो चा धार मिक्रें चा जाती के नाम पर संक्तन है चा धरम के नाम पर संक्तन है जा महापुर्सों के नाम पे संटने अगर वे वास्तम में बाबा साथ के सच्चे पुजारी हैं तो जहां जो करने करें लेकिन अपने संबोधन में एक बात जरूर कहें कि भाई हमारी जो लड़ाई है वे मोदी से लड़ाई है और इस लड़ाई को अगर जीश सकते हैं तो बेहन कुमारी मायवती जीश सकते हैं तो हमें हाती का बटन दबाना है और बहुजन समाज पाइटी को सत्ता में लाना है तो आप वास्तम में समाज के सच्चे सपाई हैं वरना तो धोका ही धोका है जाती और धरम के नाम पर कहीं चातम महासवा कहीं पर जो फेरवा महासवा कहीं पर रेगर महासवा कहीं पर मेगवाल महासवा कहीं पर बालमीक्स महासवा कहीं सैनी महासवा कहीं राजपूत महासवा ये सबाज इतनी बन रही है अगर ये राज लिती में अइस्ते माल होती है दूसरों के हाथों तो फिर इस समाज का कोई भला होने वाला नहीं है इसलिए आप सब लोग जो सुन रहे हैं के दो हमें कोई अतराज नहीं है बनाना चाओ बनाओ लेकिन एक सेंटेंस जरूर बोलिए क्या कि पहुजन समाज पाइटी के साथ है और हाथी का बटन दबाएंगे और देश पर अपना राज काईम करेंगे धन्यबाद, जैभीम, जैभारद नमोगता